इस वीडियो में आज हम लोग क्रिया के बारे में, क्रिया की परिभाषा के बारे में, क्रिया क्या होता है इसके बारे में, धातु के बारे में, भेद के बारे में, और भेद सबसे इंपॉर्टेंट आपका क्या है कि कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद होते हैं। दूसरा रहेगा आपका कि रचना के आधार पर, प्रयोग के आधार पर, संरचना के आधार पर क्रिया के कितने भेद होते हैं। फिर बात करेंगे हम लोग काल के अनुसार क्रिया के कितने भेद होते हैं। तो इन सभी मुद्दों पे हम लोग सर बढ़िया से समझते हैं एक एक पॉइंट। क्रिया क्या होता है बढ़िया से समझिए। Verb आप जानते हैं वाक्य में किसी काम का होना या करना क्या कहलाता है, क्रिया कहलाता है। जैसे मैं एग्जांपल आपको दूं कि लड़का मिठाई खाता है, लड़का मिठाई खाता है, घोड़ा दौड़ रहा है, चिड़िया उड़ रही है। देखिए यहाँ पे जो खाना हो गया, दौड़ना हो गया, उड़ना हो गया, ये सब क्या है आपका क्रिया है। क्या है आपका क्रिया। बहुत आसान है, आसानी से समझ जाइएगा। परिभाषा की बात करते हैं, परिभाषा का वर्ड होता है डेफिनेशन। जिस शब्द या शब्द समूह से, जिस शब्द या शब्द समूह से किसी काम के करने या होने का बोध होता है, काम के करने या होने का बोध होता है। जैसे देखिए पढ़ना, लिखना, जाना, हंसना इत्यादि। सबसे बड़ी बात यहां पे देखिए ना है, क्या है आपका ना। सभी क्रियाओं के अंत में ना लगा हुआ है। अब ये ना क्या है इसको देखिए, धातु का जिक्र किया मैंने। क्रिया के मूल रूप, मूल रूप का मतलब होता है रूट फॉर्म, बेस फॉर्म, उसको क्या बोलते हैं भाई, धातु कहते हैं। और धातु में ही ना लगाने से, धातु में क्या लगाइएगा, ना लगाने से क्रिया बनती है। क्रिया कैसे बनती है, धातु में ना लगाने से क्या बनेगा भाई, क्रिया बनेगा। जैसे में देखिए धातु है, यहां पे ना है, लिख, ना जोड़े लिखना, जा है तो जा में ना जोड़े तो क्या हो गया, जाना। ये आपका हो गया धातु। सबसे बड़ी बात, खतरनाक बात, क्रिया के भेद, और यहां से क्वेश्चंस आपके बोर्ड में पूछे जाते हैं। कर्म के आधार पर सबसे पहले तो आपको यह जानना होगा कि कर्म होता क्या है। सब्जेक्ट, कर्ता, क्रिया के बाद क्या आता है, कर्म आता है। कर्म के आधार पर दो प्रकार के, क्रिया कितने प्रकार के आपका? दो। पहला हो गया सकर्मक क्रिया, दूसरा आपका हो गया अकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया किसे कहते हैं? ट्रांजिटिव Verb, जिस वाक्य में कर्म हो। जैसे मैं कहूं कि मोहन घर जाता है, मोहन किताब पढ़ता है, तो यह आपका हो गया किताब कर्म। अकर्मक क्रिया जिस वाक्य में कर्म नहीं हो। सकर्मक क्रिया के दो भेद होते हैं, देखिए यहां से बढ़िया से समझिएगा। पहला एक कर्मक और दूसरा द्विकर्मक। सकर्मक क्रिया के दो भेद, पहला एक कर्मक मतलब एक कर्म और द्विकर्मक का मतलब दो कर्म। तो कर्म के आधार पर क्रिया के दो भेद होते हैं, पहला सकर्मक क्रिया और दूसरा कर्मक क्रिया। अब भाई देख लो इधर रचना के आधार पर प्रयोग संरचना तीनों एक ही है। पहला है सामान्य क्रिया, दूसरा है संयुक्त क्रिया, तीसरा है प्रेरणार्थक क्रिया, चौथा है पूर्वकालिक क्रिया, पांचवा नाम धातु क्रिया, छह नंबर है कृदंत क्रिया, सातवां आपका है सजातीय क्रिया और आठवां है सहायक क्रिया। रचना, प्रयोग, संरचना तीनों एक ही केस है। इस आधार पर क्रिया के कितने भेद हो गए भाई? आठ। अब बात करते हैं काल के अनुसार क्रिया के भेद तीन होते हैं। पहला भूतकालिक क्रिया, दूसरा वर्तमान कालिक क्रिया और तीसरा भविष्य कालिक क्रिया। तो ये आपका हो गया क्रिया, वाक्य में किसी काम का करना या होना। आप समझ गए धातु क्या होता है, क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। धातु में ना लगाइएगा तो आपका क्रिया हो जाएगा। क्रिया के भेद कर्म के आधार पर दो, सकर्मक और अकर्मक। सकर्मक क्रिया के दो भेद, एक कर्मक और द्विकर्मक। रचना के आधार पर क्रिया के कितने भेद होते हैं? आठ। काल के अनुसार तीन। अब कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिएगा कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद होते हैं। ओके, धन्यवाद।